Hello guys, welcome back to literatureinformation. हम लोग डिस्कशन कर रहे थे वॉर पोएम के ऊपर और आज हम लोग डिस्कस करेंगे anthem for doomed youth को। हम लोग wilfred owen की इस पोएम को पढ़ेंगे और wilfred owen की हम ऑलरेडी एक पोएम डिस्कस कर चुके हैं futility. उसके अंदर हम लोगों ने देखा वॉर के बारे में। wilfred owen खुद भी एक सोल्जर थे, उनकी बायोग्राफी के ऊपर भी हम लोगों ने डिस्कशन की थी लास्ट टाइम कि खुद वो सोल्जर थे और उन्होंने वॉर के अंदर जो देखा और जो एक्सपीरियंस किया उन्होंने उसके बारे में पोइम्स लिखी और अपनी राइटिंग उन्होंने हमारे सामने रखी। और उसके अलावा वो खुद सोल्जर थे तो उनकी डेथ भी हुई इसी तरह वॉर के अंदर एज ए सोल्जर वो मरे। तो जो anthem for doomed youth है, जो आज हम लोगों ने उनकी पोइम डिस्कस करनी है, इसके अंदर आज हम लोग देखेंगे वर्ल्ड वॉर वन की चीज़ें कुछ, क्योंकि ये वर्ल्ड वॉर वन के एक्सपीरियंसेस को बता रही है ये पोएम। उसके अलावा हम लोगों को पता चलता है कि वर्ल्ड वॉर वन के अंदर जो नुकसानात हुए, जानी नुकसान, उसके बारे में हम लोगों को कुछ पता चलेगा इसके अंदर, क्योंकि जब ये पोएम लिखी गई तब wilfred owen ख़ुद भी एक ट्रॉमा से बाहर आने की कोशिश कर रहे थे, हॉस्पिटलाइज थे वो, और हम लोगों को पता चलता है वर्ल्ड वॉर वन के अंदर क्या नुकसान हुआ। ऑलमोस्ट सेवनटीन मिलियन पीपल जो थे उनकी डेथ हुई, ठीक है, सेवनटीन मिलियन पीपल का जानी नुकसान हुआ वॉर के अंदर। और हम लोगों को wilfred owen पूरी अपनी राइटिंग के अंदर यही बता रहे हैं कि वॉर जो है एक हेलिश थिंग है, कि वॉर जो है ये एक फ्यूटाइल थिंग है। हम लोगों ने futility को डिस्कस करते हुए चेक किया था कि वॉर के जो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं उससे हम लोगों को पता चलता है कि वॉर कोई अच्छी चीज़ नहीं है। और फर्स्ट ऑफ ऑल अगर वॉर होती भी है तो कौन से ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें होती हैं कि वॉर की नौबत आ जाती है। तो हम लोग आज यही डिस्कस करेंगे। wilfred owen ने बेसिकली हम लोगों को वॉर के बारे में बताया कि वॉर कोई अच्छी चीज़ नहीं है और वॉर जब होती है तो उससे फिर क्या-क्या नुकसानात होते हैं और क्या-क्या एक बंदा या एक सोल्जर जो है वो एक्सपीरियंस करता है। आप लोग इस पिक्चर के अंदर देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आज anthem for doomed youth पढ़ना है। इसके टाइटल से कुछ ना कुछ आप लोगों को कुछ समझ आ रहा होगा, बाकी आपको इस पिक्चर को देख के पता चल गया होगा। anthem for doomed youth का मतलब है कि एक तरह का ट्रिब्यूट। एंथम का मतलब होता है ट्रिब्यूट। किन को? यंग सोल्जर्स को, यूथ को, जो डूम्ड यानी कि मर चुके हैं। ठीक है, वॉर के अंदर जो यंग सोल्जर्स हमारे मरे थे उनको एक तरह का ट्रिब्यूट पेश करना, एक तो ये टाइटल हो सकता है हम लोगों का। ठीक है, नंबर टू पर हम लोगों का टाइटल ये बता रहा है कि जिस तरीके से एक बंदा जब मरता है क्रिश्चियंस के अंदर, फॉर एग्जांपल क्रिश्चियनिटी के अंदर जब एक बंदा मरता है तो उसका फ्यूनरल कैसे होता है, लोग कौन कौन से ट्रेडिशंस और कौन कौन से ट्रिब्यूट या कौन कौन सी चीज़ें अप्लाई करते हैं कि उसको पीस मिले और आगे उसकी आफ्टर लाइफ अच्छी हो। कैंडल्स वगैरह जलाते हैं और सॉन्ग्स वगैरह, कोरस वगैरह चर्च के अंदर खड़े होके गाते हैं, वो सिंग करते हैं और भी काफ़ी चीज़ें होती हैं क्रिश्चियनिटी के अंदर। तो वो चीज़ जो है हमारे यंग सोल्जर्स जो मरते हैं वॉर के अंदर उनको वो चीज़ नहीं मिलती। तो हमारा राइटर wilfred owen जो है वो इन यंग सोल्जर्स के बारे में हम लोगों को बता रहा है कि जब वो लोग मरते हैं तो उन लोगों को ये चीज़ नहीं मिलती। उनको क्या सुनने को मिलता है? गन फायर, राइफल की आवाज़ और बॉम्ब वगैरह, धमाके, इस तरह की चीज़ें, मतलब वॉर का माहौल होता है। तो उनके लिए जो एक कोरस गाया जा रहा होता है फ्यूनरल के ऊपर, उनके लिए तो ये गन फायर और ये चीज़ें सब कुछ होती हैं। वो लोग तो नहीं सुनते जब वो मरे हुए कीचड़ के अंदर गिरे हुए होते हैं अपने उसके अंदर वॉर बैटल फील्ड के अंदर, तो उनके तो कानों के पास वो कीड़े और बगलर वगैरह उनकी आवाज़ें होती हैं और खून के अंदर लथपथ होते हैं और वहीं पे मरे रहते हैं। जिस तरीके से वर्ल्ड वॉर वन के अंदर सेवनटीन मिलियन पीपल मरे थे, तो क्या सिंगल बंदे के लिए इस तरीके से फ्यूनरल हुआ था कि कैंडल्स जलाई जाएं और इस तरीके से उनके पीस के लिए दुआएं की जाएं और उनके लिए कोरस गाया जाए, उनकी अच्छी तैयारी की जाए, उनके घर वाले उनका अच्छा सा फ्यूनरल करें, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। ठीक है, तो हमारा टाइटल इस तरीके से हम लोगों को तीन चार पर्सपेक्टिव दे रहा है। ठीक है, कि या तो ये इस तरीके से होता हो सकता है anthem for doomed youth के एक ट्रिब्यूट उस यूथ के लिए, उन सोल्जर्स के लिए जो मर चुके हैं वॉर के अंदर। ठीक है, या ये ट्रिब्यूट इस तरीके से आयरॉनिक भी है हम लोगों का टाइटल कि यह जो ट्रिब्यूट दिया जाता है उन लोगों को जो मर जाते हैं आम नॉर्मल लाइफ के अंदर, वैसा ट्रिब्यूट हमारे यंग सोल्जर्स को नहीं मिलता। ठीक है, जब वो वॉर के अंदर मर जाते हैं। तो वॉर का एक तरीके का नुकसान ये भी है कि ऐसे लोग, ऐसे यंग सोल्जर्स जो वॉर के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं।
वो क्या है? मोस्ट इल फेटेड पीपल होते हैं। हम्म? वो मोस्ट इल फेटेड पीपल होते हैं क्यों? क्योंकि उनको कोई ब्राइट फ्यूचर नहीं दिख रहा होता अपना, ठीक है? वो लोग जाते हैं वॉर के अंदर मरने के लिए। ये आयरॉनिक सा टाइटल है हम लोगों का, ठीक है? तो तीन चार चीज़ें हम लोगों को इस टाइटल से पता चल रही हैं। तो जितना फिर हर कोई अपने अपने पर्सपेक्टिव से समझता है, हो सकता है आप लोगों को कुछ और मतलब समझ आ रहा हो इसका कि anthem for doomed youth. तो हर किसी का अपना पर्सपेक्टिव होता है। तो राइटर ने किस हिसाब से लिखा? राइटर सिर्फ चाहता था वॉर ना हो, ठीक है? वॉर से बहुत नुकसान होता है, वॉर जो है उससे कभी किसी का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ठीक है? अब फिर वॉर के बारे में उन्होंने बताया कि चाहे वो ऑपरेशन से हो, चाहे पॉलिटिक्स के अंदर हो, उसकी वजह से हो, कन्फ्लिक्ट्स होते हैं काफ़ी। हम लोगों का सब्जेक्ट ही यही है, literature of conflict and war. तो इसके अंदर हम मोस्टली वॉर के बारे में पढ़ेंगे। वॉर के अंदर जो जो राइटर्स थे हमारे, जो जो उन लोगों ने एक्सपीरियंसेस किए उसके बारे में पढ़ेंगे। तो हम लोगों का टाइटल फ़िलहाल वॉर से दूरी बता रहा है कि वॉर कोई अच्छी चीज़ नहीं है। फिर वॉर के कंसिक्वेंसेस बता रहा है, एक तरह का हॉरर ऑफ वॉर बता रहा है, ठीक है। अब फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, एंथम का मतलब ये हो सकता है हम लोगों के टाइटल का कि ट्रिब्यूट टू यंग सोल्जर्स, ठीक है। हम लोगों का ये जो टाइटल है इसके अंदर हम लोगों की पोइम के अंदर क्या बात हुई होगी कि ये एक तरह का ट्रिब्यूट है उन यंग सोल्जर्स के लिए जो मर जाते हैं वॉर के अंदर, और फिर वो मोस्ट इल फेटेड पीपल होते हैं, उनका कोई अच्छा फेट नहीं होता, वो डिस्ट्रॉयड यूथ होती है, Doomed youth होती है, डेड यूथ होती है, ठीक है। उसके अलावा क्या बता रहे हैं कि an anthem is a song of praise or celebration. इसका मतलब ये भी हो सकता है कि एंथम जो है ये सॉन्ग ऑफ प्रेस या सेलिब्रेशन है। किसके लिए? उन सोल्जर्स के लिए जो मर गए, ठीक है, उनकी ऑनर के लिए, उनकी रिस्पेक्ट के लिए। लेकिन ये आयरॉनिक भी है। It is ironic that we are singing a joyous song for youth that has no future. कि हम ऐसी यूथ को एक ऐसा ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं, जो है सॉन्ग्स गा रहे हैं जिनका कोई फ्यूचर ही नहीं है, ठीक है। ये आयरॉनिक भी है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि इस टाइटल के तीन चार पर्सपेक्टिव निकल रहे हैं। इस टाइटल को देख के हम लोगों को काफ़ी चीज़ें पता चल रही हैं। अब जब हम लोग पोइम इसकी डिस्कस करेंगे तो आप लोग फिर चेक कीजिएगा कि कौन सी चीज़ ज़्यादा इसके ऊपर सूट कर रही है, कि किस बारे में ये पोइम, इसका टाइटल हम लोगों को क्या बता रहा है। अभी तो मैं आपके सामने ये चीज़ें रख रही हूँ कि इसका ये पर्सपेक्टिव, इस पर इस पर्सपेक्टिव से हम इसको देख सकते हैं, इस पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं। ये आप लोग डिसाइड करें कि कौन सा ज़्यादा सूटेबल है इसके ऊपर।
तो हम लोगों को एक तो ये चीज़ पता चलती है कि ये हो सकता है एक एंथम है जो ट्रिब्यूट पेश किया जा रहा है उन सोल्जर्स को जो मर चुके हैं वॉर के अंदर, ठीक है। लेकिन फिर ये उस हिसाब से आयरॉनिक हो जाता है कि उनका कोई फ्यूचर ही नहीं है, उस यूथ के लिए हम लोग ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं। वो यूथ क्या है? डूम्ड है, डिस्ट्रॉयड है, because they have to go to war, क्योंकि उनको वॉर पर जाना है, हर हालत में जाना है, ठीक है। वेयर दे विल डाई, और उनको पता है कि वो वहाँ जाके मर जाएंगे। Therefore they have no hope of bright and happy future. इस तरह उनकी कोई होप नहीं है ब्राइट फ्यूचर की या हैप्पी फ्यूचर की, जिस तरह नॉर्मल बंदों को होती है। ये एक तरह का वॉर की इनजस्टिस और इनह्यूमैनिटी के बारे में बताया जा रहा है। अब बेसिकली हम लोगों को क्या पता चला, Anthem for Doomed youth कि एक ट्रिब्यूट है डेड सोल्जर्स के लिए, ठीक है, जो वॉर के अंदर मर गए और वो यंग थे, ठीक है। उसके अलावा हम लोगों को ये पता चला जिस तरीके से नॉर्मल पीपल की जब डेथ होती है, जब नॉर्मल लोग मर जाते हैं तो उनके लिए जो फ्यूनरल अरेंज किया जाता है, वैसा फ्यूनरल इन सोल्जर्स के लिए अरेंज नहीं किया जाता, ठीक है। ये इनके साथ इनजस्टिस है। उसके अलावा हम लोगों को क्या पता चला कि जब जिस तरीके से वर्ल्ड वॉर वन के अंदर सेवनटीन मिलियन पीपल की डेथ हुई थी, उन सब का इकट्ठा ये लोग एक दिन मनाते हैं, फॉर एग्जांपल, ठीक है, कि इस दिन इतने सोल्जर्स शहीद हुए थे, इतने सोल्जर्स मर गए थे, ठीक है, उनको पीस मिले, उन लोगों ने हमारी कंट्री के लिए बहुत कुछ किया एंड ऑल that. या कुछ सोल्जर्स जो वर्ल्ड वॉर वन के अंदर गए और ज़िंदा वापस आ गए और उनको फिर ऑनर दिया जा रहा है, जिस तरीके से यहाँ लिखा हुआ है उनको एक सॉन्ग उनके लिए गाया जा रहा है जो एक तरह की प्रेज़ है उनके लिए, सेलिब्रेशन है उनके लिए, वो उनके किस काम की, हम्म? क्यों यहाँ पर हम लोगों को आयरनी दिख रही है कि ये टाइटल इस हिसाब से आयरॉनिक भी है कि वो एक उनको ट्रिब्यूट पेश किया जा रहा है ऐसे लोगों को जिनका कोई फ्यूचर नहीं है, क्योंकि उनको दोबारा फिर वर्ल्ड वॉर वन में गए थे तो अब वर्ल्ड वॉर टू जिस तरीके से हुई उनको फिर उसमें पार्टिसिपेट करना है। हम लोगों का जो राइटर है wilfred owen, उनके साथ भी ऐसे ही हुआ था। वर्ल्ड वॉर वन के अंदर वो गए, उन्होंने एक्सपीरियंस किया और अभी बैठे हुए वो हॉस्पिटल के अंदर ट्रॉमाटाइज्ड हैं और बैठ के ये वाली पोएम लिख रहे हैं, Anthem for Doomed youth, और अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं और बता रहे हैं कि war is a hellish thing, a futile thing that destroy the human life, ठीक है। तो वो ये चीज़ बता रहे हैं और उनको ठीक है ऑनर भी दिया जा रहा है, प्रेज भी मिल रही है, सेलिब्रेशन भी हो रही है, लेकिन फिर वो वर्ल्ड वार टू के ऊपर जाते हैं, उनको फिर भी वॉर के ऊपर जाना है ये जानते हुए कि अगर वो गए तो दे विल डाई।
हम्म, उनको ये सब कुछ मिल रहा है, लेकिन उनका कोई फ्यूचर ब्राइट नहीं है, उनको कोई होप नहीं है फ्यूचर की कि उनका हैप्पी फ्यूचर होगा। और यही हुआ हमारे सोल्जर के साथ, हमारे wilfred owen राइटर के साथ। वर्ल्ड वॉर वन के अंदर उनकी डेथ हो गई और उनकी डेथ के एक हफ्ते के बाद वॉर ख़त्म हो गई। तो war is a hellish thing और वॉर की इनजस्टिस और इनह्यूमैनिटी दिखाई है हम लोगों को। और इस पोइम के अंदर हम लोगों को क्या बताया उन्होंने, नेशनलिज्म, वेस्ट, वॉर और काइंडनेस, ग्रेटिट्यूड, मेमोरीज, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है ना इस पोइम के अंदर फिर वो ये चीज़ बताई जा रही है हम लोगों को कि वॉर के अंदर और वॉर से रिलेटेड चीज़ें और फिर जो लोग मर जाते हैं उनके लिए हम लोगों को क्या करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग देख लेते हैं कि वॉर जो है हम लोगों का जो टाइटल हम लोगों को बता रहा है अकॉर्डिंग टू गूगल या ज़्यादातर जो सर्चिंग के रिज़ल्ट्स आते हैं कि हमारा टाइटल बता रहा है it describes memorial tributes to the soldier who die in war. हमारे यहाँ पर आपको सोल्जर्स दिख रहे होंगे गिरे हुए, ये एक ट्रिब्यूट है, मेमोरियल ट्रिब्यूट है उन सोल्जर्स के लिए जो वॉर के अंदर मर गए। उसके अलावा the loss of young life in war पता चलती है हम लोगों को कि कितने लोग मरे वॉर के अंदर, यंग लाइफ जो बहुत कुछ कर सकते थे फ्यूचर के अंदर, लेकिन वॉर की वजह से, कन्फ्लिक्ट्स की वजह से जो वॉर हुई उसके अंदर यंग लाइफ का जो नुकसान हुआ वो बेसिकली हम लोगों को ये पोइम क्या बताती है, हॉरर ऑफ वॉर। उसके अलावा ये पोइम क्रिटिसाइज़ करती है वॉर को, ठीक है। ये हम लोगों का आज का लेक्चर था, टाइटल सिग्निफिकेंस था। होप सो आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। और एंड पे हम लोग ये देखते हैं कि वॉर जो है it hollows the society, war is hellish and futile waste of human life. और ओवन ने इस पोएम के अंदर कंपेयर किया है डेथ रेट ऑफ सोल्जर्स को वॉर के अंदर to an image of cattle dying in groups. कि फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों के घर कोई जानवरों का कारोबार करता हो, वो सोच सकता है कि जब मौसम चेंज होता है, चाहे गर्मियाँ हों चाहे सर्दियाँ हों, तो उसके बाद अचानक फिर फॉर एग्जांपल आपके पास सौ जानवर हैं, चाहे वो मुर्गियाँ हैं, चाहे गाय भैंस है, चाहे बकरे बकरियाँ, इस या जो भी आपके पास जानवर हैं, वो मौसम की चेंजिंग की वजह से इकट्ठे ग्रुप की फॉर्म में मर जाते हैं, कितना लॉस होता है। तो उन्होंने डेथ रेट ऑफ सोल्जर्स को कंपेयर किया है उन ग्रुप के साथ जो जानवर मरते हैं ग्रुप की फॉर्म में, ठीक है।
ओवन ने वॉर को इस तरीके से कंपेयर किया है कि एक मिनट के अंदर कितना नुकसान हो जाता है, ठीक है। तो ये एक सोचने की चीज़ है। हम लोग ये सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो ज़रा से कन्फ्लिक्ट्स, ज़रा से आप लोगों की राय एक दूसरे से मुख्तलिफ़ हो तो वॉर हो जाते हैं और कितनी बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ हो जाती हैं। तो ये हम लोगों का टाइटल हम लोगों को बता रहा है anthem for doomed youth. तो आज का लेक्चर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग ओवरऑल पोइम के बारे में देखेंगे कि पोइम हम लोगों की जो इसका स्ट्रक्चर है या इसके अंदर जो लिटरेरी डिवाइसेस यूज़ हुए हैं या इसकी राइमिंग स्कीम या इसकी थीम्स वगैरह, ये सब कुछ देखेंगे। उसके अलावा हम लोग लाइन टू लाइन summary भी डिस्कस करेंगे और एनालाइज करेंगे पोइम को। तो ओवरऑल मैंने आप लोगों को टाइटल समझाया, उससे आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी कि टाइटल ही हम लोगों को ये बता रहा है। तो पोइम को जब हम पढ़ेंगे फिर हम लोग पर्सपेक्टिव इजीली डिसाइड कर सकेंगे कि बेसिकली टाइटल किधर फिट हो रहा है, टाइटल हम लोगों को क्या बता रहा है। ये तो हम लोगों को पता है कि वॉर के बारे में बता रहा है कि कंसिक्वेंसेस ऑफ वॉर जो हैं वो यही हैं कि war is a hellish and futile waste of human life. ठीक है, होप सो आप लोगों को लेक्चर क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।